आज की यह वीडियो आपकी javascript सीरीज की Lecture no. 36 होने वाली है, जिसमें मैं आपको बताऊंगा माउस इवेंट्स के बारे में। जैसे कि आपके माउस इवेंट्स बहुत सारे होते हैं, on click, on double click, on mouse move, over, out, enter, leave, बहुत सारे होते हैं, ऑन व्हील भी होता है। तो इन सभी के बारे में हम प्रैक्टिकली जानेंगे, थ्योरेटिकली इनके बारे में जानने के लिए कुछ है ही नहीं वैसे तो। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लेके आता रहता हूं। और एक बात और, सब्सक्राइब करने के बाद उस बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करना मत भूलिएगा, तभी आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचती है, नहीं तो नोटिफिकेशन नहीं पहुंच पाती है। तो प्लीज ऐसा कीजिएगा। और अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब मैंने आपको पिछली वीडियो में इवेंट्स बताए थे, इवेंट हैंडलिंग क्या है वो भी बताया था, उसकी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसे आप देख सकते हैं। लेकिन इसमें हम सिर्फ और सिर्फ माउस के इवेंट्स के बारे में जानेंगे। जैसे कि अगर हम किसी चीज पर क्लिक करते हैं, ऑन क्लिक करते हैं, तो वो किस प्रकार से ट्रिगर होता है वो event, डबल क्लिक पर किस प्रकार से काम करता है। सो यहाँ पर हमारे सामने कुछ लिखा हुआ है, जैसे कि हेडिंग में मैंने लिखा हुआ है माउस इवेंट्स, और एक सब हेडिंग यानी कि एच टू यहाँ लिखा हुआ है दिस इज एन एग्जाम्पल। इस प्रकार से एक फाइल मेरे पास एच टी एम एल की है और एक फाइल मेरे पास javascript की है, यानी कि मैं javascript की कोडिंग को सेपरेट करूंगा। ठीक है, अगर मैं चाहता तो यहाँ पर स्क्रिप्ट टैग के अंदर इसी फाइल के अंदर भी javascript को लिख सकता था, वो क्लियर है। सो कुछ इस प्रकार से अभी आपको ब्राउजर पे देखने को मिलेगा यहाँ पर। अब यहाँ पर चाहे क्लिक कीजिए, चाहे डबल क्लिक कीजिए, या माउस ओवर कीजिए, कोई घंटा फर्क नहीं पड़ता है। तो सबसे पहला जो mouse event है वह हमारे लिए ऑन क्लिक होगा। सो ऑन क्लिक मैंने आपको पहले ही बताया हुआ था पिछली वाली वीडियो में, तो यहाँ पर मैं जल्दी जल्दी इसको रिवाइज कर देता हूँ। सो event को लिखने का तरीका आपको पता ही होगा, उसको मैं एक बार क्लियर कर देता हूँ कि event का आपको नाम लिखना पड़ता है, event नेम इस प्रकार से, देन इक्वल साइन और डबल कोट्स में आपको जो भी परफॉर्म कराना है, जो भी फंक्शन को कॉल करना है, जो भी कोडिंग करनी है, वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। ठीक है, तो जल्दी जल्दी हम क्या करते हैं, एच टू पर चलते हैं और एच टू के स्टार्टिंग वाले टैग में यहां मैं लिख देता हूं ऑन क्लिक इस प्रकार से और डबल कोट्स यहां पर ओपन कर देता हूं इक्वल साइन के बाद। यहां पर मान लीजिए मुझे कोडिंग लिखनी है तो मैं लिख सकता हूं कि document dot get element by I D something कुछ भी लिख सकता हूं, लेकिन यहां पर मैं ऐसा नहीं लिखूंगा, मैं सिर्फ और सिर्फ एक फंक्शन को कॉल करूंगा। वो फंक्शन मेरा कुछ भी हो सकता है, तो मैं फंक्शन का नाम दे देता हूं यहां पर कि ऑन क्लिक, तो मैं कैपिटल में लिख देता हूं ऑन क्लिक इस प्रकार से। ठीक है, ऑन क्लिक और फंक्शन है तो ब्रैकेट में ऑन और ऑफ कर देता हूं ब्रैकेट को इस प्रकार से। याद रखिएगा ये जो आगे वाला ऑन क्लिक है ये आपका नॉर्मल स्मॉल केस में है, और जो आगे जो मैंने फंक्शन बनाया वो कैपिटल में है, तो दोनों में अंतर है। ठीक है, सो ये फंक्शन को मैंने यहाँ पर कॉल किया है, इसे मुझे डिक्लेयर करना पड़ेगा। तो उसके लिए चलते हैं हम होम डॉट जे एस वाली फाइल पर, जहां पर मैं कोडिंग लिखूंगा। तो फंक्शन को डिक्लेयर करते हैं फंक्शन नाम से, देन वो फंक्शन का नाम हमने लिखा है ऑन क्लिक, तो यहाँ पर हम ऑन क्लिक इस प्रकार से लिख सकते हैं। फंक्शन है, ब्रैकेट को ओपन करते हैं और कर्ली ब्रैकेट को यहाँ पर लिख देते हैं। अब हम चाहते हैं कि जब हम ऑन क्लिक यानी कि इस वाले एच टू पर जब हम क्लिक करें तो कुछ परफॉर्म हो, तो उसके लिए हम करते क्या है, यहाँ पर लिख देते हैं हम, अ, डॉक्यूमेंट Document dot get element by ID, और आईडी अभी हमने वहां पर दी नहीं है तो हम लिख देते हैं यहाँ पर एस टू दे देंगे, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर हम देते हैं आईडी एस टू की। आईडी आपको पता होगा, आईडी का एट्रीब्यूट होता है, यानी कि हर एक एलिमेंट का आप एक अलग यूनिक नेम दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आईडी लिख देता हूँ एस टू, आप चाहें तो कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। So get element by ID यहाँ पर हो गया। देन मैं चाहता हूँ कि ये जो लिखा हुआ है दिस इज एन एग्जाम्पल, इसका कलर जब हम इस पर ऑन क्लिक करें तो कलर इसका चेंज हो जाए, तो इस पर हम स्टाइल का यूज करेंगे। So dot style dot colour, याद रखिएगा इक्वल साइन, जो भी हम कलर देना चाहते हैं डबल कोट्स में रेड देना चाहते हैं तो रेड आप यहाँ पर लिख सकते हैं इस प्रकार से। कंट्रोल ऐसे करते हैं सेव। लेकिन अभी हमें करना क्या है कि जो हमारी जेएस की फाइल है उसको हमें एचटीएमएल की फाइल से कनेक्ट करना है। तो उसके लिए हमें करना क्या है कि स्क्रिप्ट टैग का इस्तेमाल करना है। आप बॉडी के एकदम नीचे कर सकते हैं और आप चाहें तो हेड टैग के अंदर भी लिख सकते हैं। सो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ स्क्रिप्ट। देन क्योंकि मुझे एक्सटर्नल करना है तो मुझे यहाँ पर सोर्स एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करना है और यहाँ पर इक्वल साइन डबल कोट्स में, क्योंकि यहाँ पर देखिएगा ये हमारी home dot H T M L और होम डॉट जे एस एक ही फोल्डर पर है, तो इसलिए मुझे पूरा यहाँ पर यू आर एल देने की जरूरत नहीं है, पूरा लोकेशन देने की जरूरत नहीं है, मुझे सिर्फ सिर्फ डॉट लगाकर ये स्लैश लगाना है। देन मुझे फाइल का नाम यानी कि होम डॉट जे एस यहाँ पर लिख देना है इस प्रकार से, और मैं इस प्रकार से स्क्रिप्ट टैग को बंद कर देता हूँ। अब हमारी javascript की फाइल भी यहाँ पर कनेक्ट हो चुकी है। कंट्रोल से सेव करते हैं, चलते हैं कहाँ अपने ब्राउजर पर, रिफ्रेश कर देते हैं और यहाँ पर देखिएगा दिस इज एन एग्जाम्पल है। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा तो इसका कलर जो है वो रेड हो जाएगा। तो ये होता है आपका onclick event. अब मुझे मान लीजिए ऑन डबल क्लिक यहाँ पर अप्लाई करना होता, so on D B L click, double click इसे आप बोलते हैं, इक्वल लगाइए, डबल कोट्स लगाइए और जो भी फंक्शन आप बनाएंगे, मैं बना देता हूँ on D B L click, capital में सब याद रखिएगा। एक फंक्शन का नाम दे देते हैं, होम डॉट जे एस में चलते हैं, पूरा का पूरा कॉपी करते हैं, नीचे पेस्ट करते हैं और ऊपर ऑन डी बी एल लिख देते हैं और यहाँ पर रेड की जगह इस बार ग्रीन कर देते हैं। इसका मतलब क्या होगा, जब हम क्लिक करेंगे सिंगल वन टाइम तो कलर होगा रेड, जब हम डबल क्लिक करेंगे तो वो ग्रीन हो जाना चाहिए। तो कंट्रोल से करते हैं सेव, चलते हैं ब्राउजर पर रिफ्रेश करते हैं, सिंगल टाइप क्लिक रेड हो गया, लेकिन जब हम इसे डबल करेंगे तो ये ग्रीन हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप event को ट्रिगर कर सकते हैं अपने हिसाब से। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। यहां पर जो नेक्स्ट event है वो है आपका onmousedown और दूसरा है onmouseup. अब यहां पर एक चीज समझिए, अब मान लीजिए यह है आपका माउस है, ये आपकी उंगली है, आपने माउस के बटन पर उंगली दबाई है, जब तक आपकी उंगली दबा के रखेगी उस बटन को तब तक उसे बोला जाएगा mouse down, on mouse down. जैसे ही आपकी उंगली उस बटन को छोड़ेगी, रिलीज करेगी, यानी कि इस प्रकार से होगी, उसे बोला जाएगा onmouseup, यानी कि बटन जब तक दबा हुआ है डाउन है, जैसे ही छोड़ेंगे उसे onmouseup बोलेंगे। तो event किस प्रकार ट्रिगर करने हैं वो आप देखिए। यहां पर मैं लिख देता हूं ऑन माउस, इस प्रकार से on mouse down, equal sign, function का नाम भी हम इस प्रकार से देते हैं ऑन माउस, कैपिटल में onmousedown. क्लियर है। और यहां पर मैं लिख देता हूं फंक्शन है क्योंकि ये इस प्रकार से लिख देते हैं, तो फंक्शन का नाम हम चेंज कर देते हैं कि ऑन onmousedown इस प्रकार से। तो अगर हमारा माउस का क्लिक जो है वो जब तक दबा के रखेगा उसके बटन को, माउस के बटन को, तो कलर आपका रेड रहेगा। जैसे ही रिलीज करेगा नॉर्मल हो जाना चाहिए। तो कंट्रोल से सेव कर दिया था, रिफ्रेश करते हैं और हमने यहाँ पर बटन दबाया। बटन दबाते ही इसका कलर जो था वो रेड हो गया। जैसे ही हम इसे रिलीज कर रहे हैं तो अब भी कलर रेड हो रहा है, क्योंकि event तो यहाँ पर ट्रिगर हो गया, रिफ्रेश नहीं हुआ। तो हम ये चाहते हैं कि जब हम क्लिक कर रहे हैं, डाउन कर रहे हैं बटन को, onmousedown कर रहे हैं तो रेड हो रहा है, लेकिन जब हम इसे onmouseup करें तो इसका कलर ग्रीन हो जाए। तो उसके लिए क्या करेंगे, दूसरा event अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर लिख देते हैं स्पेस देकर onmouseup इस प्रकार से, और डबल कोट्स में फंक्शन का नाम भी हम इसी प्रकार से बनाए थे, onmouseup और ब्रैकेट ऑन और ऑफ इस प्रकार से। कंट्रोल से करते हैं सेव, होम डॉट जे एस पे जाते हैं, कंट्रोल से कंट्रोल सी से कॉपी करते हैं, पेस्ट करते हैं और यहाँ पर डाउन की जगह अप कर देते हैं और यहाँ पर रेड की जगह ग्रीन कर देते हैं। कंट्रोल से सेव करते हैं, चलते हैं अपने ब्राउजर पे और यहाँ पर रिफ्रेश करते हैं। देखिएगा जैसे ही मैं बटन को क्लिक करूंगा तो इसका कलर रेड हो जाएगा, लेकिन मैं यहाँ पर बटन को दबा के रखूंगा। जब मैं बोलूंगा तब मैं अपने बटन को, अपने माउस के बटन को रिलीज करूंगा। रिलीज करते इसका कलर ग्रीन हो जाना चाहिए। सो बटन दबाया, रेड हो गया, जैसे ही रिलीज करूंगा ग्रीन हो गया। तो इसे बोलते हैं माउस के इवेंट्स, onmousedown और onmouseup। इसी प्रकार से और भी इवेंट्स होते हैं। यहां पर नेक्स्ट दो event है आपके, onmouseover और onmouseout। ये किस प्रकार से काम करते हैं वो समझिएगा। जब ओवर का मतलब है जब भी आप किसी एलिमेंट पर, किसी भी एचटीएमएल के एलिमेंट, चाहे बटन हो, चाहे कोई पैराग्राफ हो, चाहे कोई हेडिंग हो, उसके ऊपर जब आपका माउस जाता है, एरो मतलब कर्सर जाता है, तो उसका कलर या उस पर जो भी event आप अप्लाई करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। और onmouseout का मतलब यह है कि जब आप event से कर्सर को लेके जाएंगे बाहर की तरफ तो वो event यहां पर ट्रिगर होता है। तो उसके लिए करना क्या है कि onmouseover इस प्रकार से, और यहां पर फंक्शन का नाम हम कैपिटल में लिख देते हैं onmouseover, ताकि कंफ्यूजन ज्यादा ना हो, फंक्शन है ये। इसके बाद हम यहाँ लिख देते हैं onmouseout, फंक्शन लिख देते हैं, उसका नाम लिख देते हैं हम कैपिटल में onmouseout इस प्रकार से। कंट्रोल सेव करते हैं, होम डॉट जे एस पे चलते हैं। यहां पर onmousedown था, इसका नाम चेंज करके हम लिख देते हैं onmouseover और नीचे वाले लिख देते हैं onmouseout। So onmouseover और onmouseout हमने फंक्शन का नाम चेंज कर दिया और हम करते हैं सेव, चलते हैं ब्राउजर पर, रिफ्रेश करते हैं। अब यहां पर आप देखिएगा जैसे ही मैं एलिमेंट के ऊपर माउस को ओवर करता हूं तो वो आपका रेड हो जाएगा, जैसे ही एलिमेंट से आपका कर्सर बाहर जाएगा वो ग्रीन हो जाएगा। सो मैं एलिमेंट पे गया, रेड हुआ, जैसे ही कर्सर नीचे को लेके आया बाहर हुआ, ग्रीन हो गया। तो इस प्रकार से आपका ये वाले इवेंट्स काम करते हैं। इसी प्रकार से दो और event हैं जिन्हें बोलते हैं हम onmousemove और ऑन माउस व्हील, तो उन्हें भी हम समझ लेते हैं। ऑन माउस और स्मॉल लिखना है मुझे, onmousewheel कैपिटल में हम इसे ऑन माउस व्हील लिख देते हैं और क्योंकि ये फंक्शन होगा तो इसलिए हम यहाँ पर पेरेंथेसिस को ओपन और क्लोज कर देते हैं। देन यहाँ पर एक और आपका event आएगा, वो होगा आपका onmousemove, और इक्वल लगाकर डबल कोट्स में हम इसका फंक्शन का नाम भी onmousemove कैपिटल में लिख देते हैं एक फंक्शन बनाकर। ठीक है, अब यहाँ पर काम क्या है वो समझिए कि आपका जो स्क्रॉल व्हील होता है माउस पर, या फिर आप डबल ये दो उंगलियों से आपके टच पैड जो होता है आपका लैपटॉप में उसको मूव करते हैं, दोनों उंगलियों से स्क्रॉल करते हैं। सो जब भी व्हील आपका एक्टिवेट होगा तो ये ट्रिगर हो जाएगा। onmousemove क्या है कि जब भी आपका कर्सर चाहे वो एक पिक्सल से ही मूव क्यों ना हो रहा हो, तभी आपका ये वाला जो event था वो ट्रिगर हो जाएगा। तो कंट्रोल से करते सेव, और हम इसके लिए फंक्शन बनाते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है ऑन माउस, लिख देते हैं ऑन माउस व्हील इस प्रकार से। यहाँ लिख देते हैं ऑन माउस और आपका क्या था वो मूव, इस प्रकार से। सो, जब हमारा माउस व्हील होगा तो कलर रेड होना चाहिए, जब हमारा मूव होगा कर्सर पॉइंटर जो आपका वो मूव होगा तो उसका कलर आपका ग्रीन हो जाएगा। सो कंट्रोल से करते सेव। तो यहाँ पर देखिएगा मैं event के पास जाता हूँ और मूव करता हूँ अपने कर्सर को तो इसका कलर जो है वो ग्रीन हो जाएगा। अब मैं डबल, क्योंकि मेरे पास लैपटॉप है तो मैं दोनों उंगलियों से इसके व्हील को छेड़ता हूँ तो इसका कलर जो है वो मूव होते ही रेड हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये दोनों ट्रिगर आपके काम करते हैं। अब यहाँ पर और भी आपके इवेंट्स हैं, जैसे कि आपका है ऑन माउस एंटर और दूसरा है आपका ऑन माउस लीव। सो ये दोनों बेसिकली काम करते हैं आपके onmouseover और आउट जैसे। जैसे कि onmouseover में क्या हो रहा था कि जैसे ही आप एलिमेंट के ऊपर जाते थे आपका ट्रिगर हो जाता था event. जैसे ही onmouseout में क्या हो रहा था, जैसे ही एलिमेंट से बाहर जाते थे एलिमेंट जो आपका event था वो ट्रिगर होता था। सेम काम आपका एंटर और लीव में हो रहा है, लेकिन यहाँ पर अंतर है। जब हम onmouseover की बात करते हैं सो एक एलिमेंट और उसके जो चाइल्ड एलिमेंट हो गए उन पर भी वो अप्लाई होगा, उन पर भी वो ट्रिगर होगा। लेकिन जब हम एंटर की बात करते हैं सो वो सिर्फ और सिर्फ एलिमेंट पर जाते ही ट्रिगर हो जाएगा, उसका चाइल्ड से कोई लेना देना नहीं होता है। यहाँ पर थोड़ा ऑब्जेक्ट का भी खेल होता है। इसी प्रकार से आपका आउट और लीव होता है, ज्यादा कोई फर्क इनमें होता नहीं है। तो आज की वीडियो सिर्फ इतना ही रहने देते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों के साथ प्लीज शेयर कीजिएगा। आज की वीडियो सिर्फ इतना ही। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, Jai_Hind.